दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति के रंग अनेक हैं। राजनीति के रंग ऐसे हैं कि जिनको आप पहचान भी नहीं सकते। राजनीति के अंदर रंग बदले भी बहुत जल्दी जाते हैं। खासकर राजनीति की जब बात आती है तो रंग बिरंगी बातें बहुत सामने आती हैं। एक रंग बिरंगी बात यह सामने आ रही है कि चुनाव का परिणाम आने से पहले ही मुख्यमंत्री पद की दौड़ शुरू हो गई है। haryana के अंदर तमाम एग्जिट पोल, जितने भी एग्जिट पोल आए, उस सब के अंदर congress की सरकार बनती दिख रही है। हालांकि ये बात दीगर है कि नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि वो सरकार बनाएंगे, भाजपा हैट्रिक लगाएगी, लेकिन तमाम जो सर्वेक्षण हैं, तमाम एग्जिट पोल हैं, वो congress की सरकार बनने का दावा कर रहे हैं। और अगर आप पोल ऑफ द पोल जाएं, यानी कि जो एग्जिट पोल्स का सभी का अगर रुझान इकट्ठा निकाल लें, उनको कैलकुलेट किया जाए, तो फिर नज़र आता है कि congress स्पष्ट बहुमत के साथ लगभग बावन चौवन सीटों के साथ में haryana में सरकार बनाने जा रही है। और जो मैं आपको बता रहा था कि राजनीति का वो वाला रंग जो घुलने से पहले चढ़ने लग जाता है, और राजनीति का यही रंग है सत्ता वाला। इस समय अगर मैं आपसे कहूं तो haryana के अंदर जब से ये रुझान चल रहे हैं कि congress आ रही है haryana के अंदर सत्ता में, तो तमाम congress के नेता लग गए हैं अपनी गोटियां फिट करने में। तमाम congress के नेता लग गए हैं और गोटियां बिठाने के अंदर कि कैसे बात बनेगी, किसकी बात बनेगी, कहां बात बनेगी, और उस पर सारी तैयारियां हैं। हालांकि congress आला कमान भी इस पर नज़र रखे हैं। congress आला कमान ने शायद ये पहली बार हुआ होगा कि जब चुनाव परिणाम आने से पहले ही ऑब्जर्वर तय कर दिए हैं haryana के लिए। केसी वेणुगोपाल और माकन साहब haryana को देखेंगे कि haryana के अंदर कल से यानी कि आठ तारीख को जब चुनाव परिणाम आएंगे तो पल पल की नज़र रखी जाएगी। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे साहब भी नज़र रखेंगे दिल्ली बैठ करके चुनाव परिणामों पर। टीवी राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे भी दिल्ली बैठकर चुनाव परिणामों पर नज़र रखेंगे। दिल्ली बैठेंगे दोनों नेता और स्क्रीन पर देखेंगे कि क्या हो रहा है। तमाम congress के कैंडिडेट्स, राजनीतिक दावे ये बताए जा रहे हैं कि congress आला कमान ने haryana congress कमेटी से, haryana के congress नेताओं से वो सूची मांग ली है जिसके अंदर माना जा रहा है कि कितने कैंडिडेट कंफर्म जीत करके आ रहे हैं और कहां कांटे की फाइट है। मैं आपको बताता चलूं कि जो haryana के अंदर जो सत्ता का रंग चढ़ने की बात है, तो उस सत्ता के रंग में रंगने के लिए haryana के तमाम कांग्रेसी दिग्गज अपनी तैयारियों में हैं। कोई अपने विधायकों के साथ में, यानी कि जो विधायक बनने वाले हैं, आने वाले विधायक हैं जिनको टिकट मिला था, उनके साथ बैठकों के दौर कर रहा है। कोई भगवान की शरण में है।
haryana की अगर मैं आपसे बात करूं तो haryana की दावेदारी पर, मुख्यमंत्री पद के दावे पर, सब दावेदारी पर सबसे जो प्रमुख दावा है वो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का है। haryana के दो बार के मुख्यमंत्री, चार बार के सांसद, बड़े नेता, दिग्गज नेता, जिनके नाम पर इस चुनाव के अंदर काफी हद तक दारोमदार था। bhupinder singh hooda की अगर बात करें तो जब congress की टिकटों का वितरण हो रहा था तो बात चल पड़ी थी और kumari selja नाराज हुई थी कि टिकट वितरण में एक ही गुट को प्राथमिकता दी जा रही है। राजनीतिक लोग बताते हैं कि हुड्डा समर्थक बहत्तर पिछहत्तर लोगों को टिकट मिल गया। चुनाव होने के बाद से ही पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जम गए हुए थे रोहतक के अंदर। कल भी रोहतक में थे। कल देर शाम को वो रोहतक से दिल्ली आए। राजनीतिक जो घटनाक्रम है वो बता रहा है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने रोहतक में भी और रोहतक से आने के बाद दिल्ली में भी तमाम congress के दिग्गज नेताओं से, congress के उन नेताओं से जो चुनाव मैदान में थे, उनसे मुलाकातें की, उनसे बातचीत की। संभावना है कि आज देर शाम को वो राहुल गांधी से भी मिलें। इधर सोनिया गांधी तो kumari selja से चुनाव से पहले ही मिल ली थी, वोटिंग से पहले ही मिल करके आ गई थी। bhupinder singh hooda अपने अपने गुट के तमाम उन नेताओं से बैठकों के दौर कर चुके हैं जिनको टिकट दिया गया और जो जीत की तरफ अग्रसर हैं। इसके साथ साथ नज़र उन पर भी रखी जा रही है जो इंडिपेंडेंट चुनाव मैदान में थे, यानी कि कहीं अगर कोई दिक्कत आए तो गेम प्लान बी भी तैयार रखा जाए। bhupinder singh hooda के नाम पर मैंने आपको बताया कि congress के चुनाव में जो अभियान चला उसके अंदर bhupinder singh hooda बड़ा नाम थे। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के समानांतर नाम bhupinder singh hooda का था। bhupinder singh hooda उम्र के उस पड़ाव पर हैं जहां वो खुद कहा करते थे कि एक मौका और, एक झटका और, और एक टक्कर और। तो एक मौका अब उनको मिलेगा क्योंकि टक्कर वो ले चुके, झटका वो दे चुके लगभग, क्योंकि झटका तो जनता दे चुकी है जैसे एग्जिट पोल बता रहे हैं। और अब बात आ रही है मौके की, तो क्या एक मौका हुड्डा को और। अगर अगली बात करते हैं तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जितनी तैयारी में है तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समानांतर उतना ही नाम दीपेंद्र हुड्डा का भी है। यानी कि बात चर्चाओं में है, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हैं, चाहे वो बड़े पत्रकार हैं, उनमें चर्चा चल रही है कि अगर congress बहुमत में आ रही है तो मुख्यमंत्री कौन, बड़े हुड्डा या छोटे हुड्डा। जिस प्रकार से भूपेंद्र सिंह हुड्डा चार बार के सांसद और दो बार के मुख्यमंत्री हैं, तो फिर दीपेंद्र हुड्डा भी चार बार के सांसद हैं। दीपेंद्र हुड्डा भी चार बार सांसद हो चुके हैं। और दीपेंद्र हुड्डा के लिए माना जा रहा है कि युवा नेतृत्व, युवा जोश, और जिस प्रकार से दीपेंद्र हुड्डा की चुनाव में डिमांड थी, पलवल हो, चाहे वो पृथला हो, चाहे वो haryana के तमाम हिस्से हो, दीपेंद्र हुड्डा चुनाव प्रचार में गए थे और चुनाव प्रचार में उनकी बराबर डिमांड रही थी।
अब बात आ जाती है इन दो नेताओं के अलावा, bhupinder singh hooda और दीपेंद्र हुड्डा के अलावा। kumari selja कई बार दावा करती रही हैं। चुनाव से पहले मैंने आपको बताया कि वो सोनिया गांधी जी से मिलकर भी आई थी। वोटिंग के बाद जब वो एक न्यूज एजेंसी से बात कर रही थी तो उन्होंने कहा था कि मुख्यमंत्री पद का दावा कोई बार बार नहीं रखा जाता, वो एक बार जो रखा गया वो रखा गया, यानी कि उसको बार बार बदलाव की जरूरत नहीं है। मुख्यमंत्री पद की दौड़ में kumari selja हैं और उनके फोटो वायरल हो रहे हैं, सालासर गई हैं भगवान की शरण में, ईश्वर की शरण में, और सालासर में तो वो गौ माता की पूंछ का भी आशीर्वाद ले रहे हैं। ये राजनीति के टोटके भी होते हैं, समाज नीति के टोटके भी होते हैं। रणदीप सिंह सुरजेवाला ने भी बड़ा मुस्कुराते हुए कहा था कि कौन नहीं चाहेगा सीएम बनना। रणदीप सिंह सुरजेवाला बाबा केदार की शरण में हैं, बाबा केदारनाथ गए हुए हैं। ये तमाम वो दिग्गज हैं congress के जो मुख्यमंत्री पद की दौड़ में हैं। लेकिन बहुत सारी बातें चल रही हैं दोस्तों। बातें ये कि congress आला कमान क्या फैसला करेगा, congress को सीट कितनी मिलेंगी, क्या congress को अपने दम पर पूरी मेजोरिटी मिलेगी या उसमें कहीं अभी कोई गुंजाइश भी है। क्योंकि जब तक चुनाव का परिणाम नहीं आ जाता, एग्जिट पोल कुछ भी कहते रहें, तब तक लोग समझ नहीं पाते, मान नहीं पाते। आप किसी vidhan sabha में चले जाएं, कोई भी नेता अपने आप को कमतर आंकने को तैयार मिलेगा नहीं आपको, चाहे एग्जिट पोल कुछ भी कह रहे हों। लेकिन धरातल पर तमाम नेता, अगर कुछ नेता तो आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जिनका क्लियर दिख रहा है, यानी कि अगर किलोई की बात कर ले तो मंजू हुड्डा भी अपनी हार मानने को तैयार नहीं होंगी, जहां पर निश्चित जीत है bhupinder singh hooda की। तो इसलिए राजनीति हो, समाजनीति हो, व्यवसाय हो, कोई भी कार्य क्षेत्र हो, एक बात कही जाती है कि मरने से पहले मरना क्या और जो जीता वही सिकंदर। यानी कि जब तक सांस रहती है तब तक व्यक्ति आस रखता है पूरी। चुनाव परिणाम कल आएंगे और चुनाव परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा कि कौन जीता कौन हारा। जो जीता वो सिकंदर और जो हारेगा वो अपने घर के अंदर। अब चुनाव परिणाम पर तो नजर रहेगी, लेकिन चुनाव परिणाम से पहले जो मैं आपको बता रहा हूं, क्या इन चार दिग्गज जो मैंने आपको नाम बताए, आप क्या समझते हैं कि bhupinder singh hooda का दावा सबसे ज्यादा मजबूत है या उसके अंदर कोई कसर है? आपको क्या लगता है कि क्या bhupinder singh hooda दीपेंद्र हुड्डा के नाम को आगे कर सकते हैं? आपको क्या लगता है कि अगर कोई दलित चेहरे की बात आएगी तो क्या सैलजा मुख्यमंत्री होंगी और या फिर हुड्डा वहां पर गीता भुक्कल या चौधरी उदयभान का नाम आगे कर सकते हैं? ये बहुत सारे सवाल हैं और जवाब इनके आपके पास भी हैं। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि congress की अगर सरकार बन रही है तो मुख्यमंत्री का चेहरा कौन। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।